ये किलासिक बाईग रनिंग में बंद पड़ जाती है और थोड़े टाइम के बाद बंद पड़ जाती है और जब रनिंग में बंद होती है तो गाड़ी बिना चोक के स्टार्ट नहीं होती है पहले ये प्रोब्लम जटके मारती है ऐसा लगता जैसे पेट्रोल खतम हो रहा ह दूसरी प्रोब्लम इसमें यह है कि जब यह गाड़ी चलती है और वर हीट होती है तो इंजन से साउंड आने लगता है इन दोनों प्रोब्लम के पीछे का रीजन क्या दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे वीडियो को एंड तक देखना आपको एक बहुत अच्छी नौलेज इस वीडियो में मिलने वाली है अगर आप इस वीडियो को देखकर ट्राइ करेंगे तो आप खुद से भी अपनी बाईग में चोटी मोटी दिक्कत को सही कर सकते हैं खास करके इस वज़े की जो दिक्कत होंगी तो अब चलते हैं आपको बताता हूँ कि बाईग जब रनिंग में बंद पड़ती है तो बिना चोक के स्टार्ट नहीं होती है और इसमें हमको ज़्यादा कुछ नहीं करना है मैं दो से तीन काम करूंगा और इसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल हो जाएगी तो मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि बाईग जो है रनिंग में बंद क्यों पड़ती है और इस्टार्ट जल्दी क्यों नहीं होती है इस पे बात करेंगे सबसे पहले मैं ये पेट्रोल को खोल लेता हूँ यहां से इसमें 10 नंबर का पाना लगता है और इससे आप अपने घर पे भी कर सकते हो खोलते टाइम अगर वरिंग निकलती है यहां पर एक वरिंग लगी होई होती है निकलती है तो उसको डालते टाइम डालना होता है नहीं निकलते है तो अपने जगे पे लगी रहेगी अभी इसका पैट्रोल फेल्टर निकल गया है और सबसे पहले इसमें देखते हैं क्या है तो इसमें कच्रा है अभी यहाँ पर मिट्टी है जो पैट्रोल में आती है अभी यह कईप खुलके दिखाता हूँ आपको यह वाला फिर देखना की इसमें क्या है इसके उपर complete एक और पहले से वीडियो लिंक description में देदूँगा देखिए इसके अंदर कितनी मिट्टी है अगर इतनी मिट्टी रहेगी तो भाई दिक्कत करेगी जटके मारेगी बराबर चलेगी नहीं बंद पड़ेगी रनिंग में क्योंकि गाड़ी को जब बराबर से कार्बॉरेटर में पेट्रोल खतम हो रहा था गाड़ी बंद पड़ जा रही थी और यह बड़ी चिकनी है यार पेट्रोल की मिट्टी है मैं अभी यहाँ पर इसको कर लेता हूं किलीन अच्छी तरीके से टाइंग में भी कचरा होगा टाइंग की आप से देख लेना जो हमारी सोट वीडियो आते हैं उनका पूरा कम्पलीट वीडियो चैनल पर अपलोड हुआ होता है तभी मैं कोई सोट वीडियो डालता हूं तो यह देखिए इतना सारा कच्रा इसमें से निकला इसको क्लीन कर लेते हैं एक बार तो यह हो गया हमारा पहला काम इसको हमने क्लीन कर लिया हैं पर इसको फीड कर देंगे उसके बाद करेंगे दूसरा काम क्यूंकि इस दोनों प्रॉब्लों को सॉल करने के लिए हमें वाइ यहां पर छीट होता है filter में करेड को टाइट करें गें और फिल्टर लग जाएगा कर दिती कि एस तरीके से टाइट कर लेहना है ज्यादा टाइट नहीं कर ने चाने देंगे तो पेट्रोल लिकेज होगा इसके लिए हास से ही पूरा चड़ाने के बाद में टाइट करना चाहिए अगर आप पाने से जबरजस्तिर से टाइट करेंगे तो तूड भी सकता है और लिकेज की भी प्रॉब्लम आ सकती है अभी इसको यहाँ पर मैं टाइट कर लेता हूँ और यह हो गया टाइट अभी टाइट हो चुका है अब चलते हैं दूसरी प्रॉब्लम की तरफ दूसरा हमको इसके अंदर और क्या काम करना है सिर्फ एक काम से गाड़ी अच्छी नहीं होगी और इसमें दो तीन काम करने के बाद गाड़ी गारंटी के साथ सही हो जाएगी देखिए इसके जो रिजर्ब में पेट्रोल है मैं में पेट्रोल नहीं इसके लिए मैं में पेट्रोल नहीं आ रहा है पेट्रोल कम है गाड़ी के अंदर और कभी भी पेट्रोल प्रेसर से आना चाहिए कोक में अगर प्रे वीडियो की लिंक डिस्क्रेप्शन में देंगे यहाँ पर देखे कितना कच्रा है यह कच्रा भी साप कर लेंगे तो इसको अभी मैंने साप कर लिया है और अब चलते हैं दूसरी प्रोब्लम की तरफ की गाड़ी वर हीट होने के बाद इंजन साउंड क्यों करता है दूसरा हमारा जो दूसरा प्रोब्लम है उसकी तरफ तो यहाँ पर इसका ओइल निकाला है देखे कितना इसके अंदर कच्रा है इन प्रोब्लम से मतलब तंग हो के कस्टमर ने गाड़ी को सर्विसिंग में डाल दिया है अगर इतना कच्रा लगा रहेगा इस जाली पे तो प पेट्रोल सप्लाई नहीं हो पाएगा यहां उपर वरोबर से टॉप पे पेट्रोल सप्लाई नहीं होगा और जब बाइग में टॉप पे अच्छे से सप्लाई नहीं होगा जितना इसको चाहिए गाड़ी को तो साउंड करने लग जाती है गाड़ी वर हीट होने के बाद स खराब नहीं होता तो इन चीजों को भी बारीकी से चेक करना चाहिए कि जो दिक्कत है वो है असल में कहाँ पर देखते हैं इसको इसके अंदर एक क्या है क्या कि कच्रा है बॉन ट्यूफ है और कुछ कपड़े के जैसा है इसके ओपर जो कि जाली को पूरी तरीके से चोक करक तो यह थी बाइक की जो वर हिट होने के बाद मतलब टिक टिक नोई चाहने लगती है वो इस वज़े से आ रही है इस बाइक में आप चलते हैं दूसरी प्रोब्लम की तरफ दूसरा क्या है तो एक बार मैं इस पार पलक कुल लेता हूं यहां पर उसके बाद मैं आपको दि दूसरा कार्बोरेटर पे यह हमारा तीसरा इस्टेफ है तो इसके पलक को मैं एक बार खोल लेता हूं और खोलने के बाद यहां पर भी आपको दिखाता हूं क्योंकि थोड़ी प्रोब्लम यहां पर भी है यह सब प्रोब्लम खतम हो जाएंगी जब हम बाइक को जाएने की जगे होती है और मेरे इसाब से यहां पर तीन एक्सों लोग लोग कट करते ना वह बिलेट यहां पर तीन चली जाएंगी गैब बढ़ा हुआ है इसका इसका गयब सेटिंग करताओं एक बार आपको दिखाता हूं अच्छे से जूम करके यहां पर जूम नहीं ह इतना होना चाहिए, गयब कभी भी 1-100 Natalie अराम से इसके अंदर चली जाए और बाहर आ जाए इतना गयब रखिए कभी भी पलक में, आच्छी प्टर्पॉर्मएंस रहेंगी बाइक की, यह देखे अभी मैंने इसको set कर लिया है और कभी भी इतना गयप रखना है आपको इससे ज़्यादा नहीं और इससे कम भी नहीं तो अब इसको मैं fit कर लेता हूँ गाड़ी में और फिर आगे क्या करते हैं वो मैं बता रहा हूँ बाइक की सब भी चीज़े लग चुकी है स्टार्टिंग में पहले भी बाइक में दिक्कत नहीं थी और अभी भी नहीं आपको स्टार्ट करके दिखाएंगे थाइंक्यू दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए ये वीडियो के इसलगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए अगली वीडियो आपको किस टोपिक पे चाहिए इसके लिए कमेंट कीजिए थाइंक्यू दोस्तों एक बार भाइक को इस्टार्ट करते हैं करते हैं करते हैं